गुड मॉनिंग स्टुडेंट्स मारामूर्ती क्लासिज में आप सभी का स्वागत हैं दियो स्टुडेंट्स बहुत सारे बच्चों के मैसेजिस आ रहे थे कि सर एक वीडियो आप इंपोर्टेंट exercise और कोशन के उपर बनाई थाकि हम लोग इक्सरसाइज को और न कॉष्टेंश को ना छोड़े कमसे कम उन कॉष्टेंश को जुरूर करें तो स्पेसली जी वीडियो वीडियो और वी बच्चे इस तरह की डिमांड कर रहे थे और और खासकर जो बच्चे जिन बच्चों की अभी तक बिल्कुल भी त्यारी नहीं है एक्जाम्स की जिन बच्चों का confidence बिल्कुल zero है means जिनका अभी तक जिनको ऐसा लग रहा है कि हम पास नहीं हो सकते तो उन बच्चों के लिए मैं minimum syllabus बता रहा हूं minimum questions बता रहा हूं ताकि कम से कम उन questions को करके आप बहुत अच्छे मांक से पास हो जाओगे तो यह वीडियो हैं हरियानम बोर्ड के स्टुडेंट्स के लिए भी है और सी बीसी बोर्ड के स्टुडेंट्स के लिए भी है तो मैं विशेश तोर पर यह जुरूर बताऊंगा कि सी बीसी के point of view से क्या important है है HBSC के तो आप जो HBSC वाले हैं CBSC वाले तो बाइफरिकेट अपने आप करते रहना इस वीडियो के जितने भी questions मैं बताऊंगा कम से कम आपको वो questions तो जरूर करने होंगे अगर आप लोग अच्छे marks के साथ पास होना चाहते हो लेकिन जो 100% का students है जो जितने भी 100% के students है उन सभी students के लिए एक चीज जरूर बताना चाहता हूं आपको अगर 100 marks चाहिए तो आपको पूरे syllabus में के लिए जाना होगा लेकिन जो बच्चे marks करना चाहते हैं जिनकी विल्कुल त्यारी नहीं है लेकिन अच्छा score करना चाहते हैं लेकिन 100 के लिए नहीं जाना चाहते त तो उन बच्चों के लिए स्पेस लिए वीडियो है तो आपको मैं बता दूं कि जो अभी कोस्टन की टिक मार्क करवाने जा रहा हूं वह elements of mathematics से करवाने जा रहा हूं जो 2018 का एडिशन है हमारे पास यानि 2021 का जो एडिशन है आप उसमें को मैच कर सकते हैं लगबग सेम से ह ही होते हैं एक दो कॉस्टन का फरक होता है तो आप आगे पीछे से देख सकते हो वह कॉस्टन सापको मिल जाएगी क्योंकि मैं आपको कॉस्टन दिखाऊंगा तो सबसे पहले हम फर्स्ट पार्ट की वीडियो बनाते हैं जो elements of mathematics का जो फर्स्ट पार्ट है तो फर्स्ट फाइव को करें 1.1 के और जो cbsc के स्टूडेंट हैं वह फर्स्ट फाइव कॉस्टन तो करेंगे ही साथ में यह कॉस्टन नमबर 8 है आप देख सकते हो कॉस्टन नमबर 8 और कॉस्टन नमबर 9 जिरूर करें इसके बाद exercise 1.2 के भी आप सभी बच्चे फर्स्ट फ बोड के स्टूडेंट से वह 9 और 10 को जरूर करेंगे अब इसके बात एकसराइज 1.3 से जो हरियाना बोड के स्टूडेंट से वह कोश्ट इसकेन कोर्षेन वह सीजिए के भी फ्रस्ट कोशन 2 पॉड्शन वह फिफ और इसके बाद 12th question, 9th question, CBSC और Haryana Board के, तो हहाना बाड के तो यह question बिलकुल न छोड़े तो यह question जडूर करें, जो मैने आपको tick mark करवाए हैं, means 9th question और जो next 12th question तो यह जडूर करें, आप और first 3 questions, first to questions जडूर करें, first 2 questions वे fourth question, हरयाना बाड के students जडूर करें, तो इन में क्योंकि हर्याना बॉर्ड का जो से पेपर है वो बहुत ज्यादा सिंपल आता है तो कम से कम इन कोस्टिंस को आप लोग जरूर करें अब इसके बाद हम एक्सराइज 1.4 पर आ जाते हैं स्टुडेंट 1.4 से आप लोगों ने जयनि हर्यान बॉक्षोन ने किस् symbolism को जरूर करें और बस चोड़ेंट की स्टूडें और भी और स्टुडेंट यहीं तक करेंगे इसके बाद इसके बाद हरियाना बोर्ड के students 1.6 exercise है binary operation CVSC में exercise कर चूकी है तो CVSC वाले students exercise को नहीं करेंगे तो 1.4 तक ही करेंगे वो लेकिन जो हरियाना बोर्ड के students है जो 1.6 exercise में A star B और B star operation यानि 1 by 2 star 4 by 5 ये A star B ये first question second third और इसके बाद 7th 6 ये जरूर करें आप लोग आप ये questions जरूर करें और इसके बाद जो हो सकता आपका five marks का questions आपके पास यहां से भी आ सकता है students जो question long answer type questions है उसमें आपके पास 20 question और 21st question आ सकता है तो हरियाना बोर्ड के students इन दो questions को जरूर करें प्लस जो मैंने आपको बताए हैं यानि second question, first question, third question, fifth question और seventh और sixth तो इन questions को आप लोग जरूर करेंगे आप देख सकते हैं students इसके बाद हम second chapter पे आ जाते हैं second chapter में आप सभी बच्चों ने 2.1 को जरूर करना है बहुत ही छोटी सी exercise है 2.1 के सभी questions आपने करने हैं 2.1 exercise को आपने complete करना है और 2.2 exercise से वैसे मैंने आपको वीडियो में बताया था कि exercise डिलीट हो चुकी है लेकिन इस बार जो इस पराया है cbsc में सेंपल पर आया है स्टूडर्टेंट में यहां से को इस निया थाढ़ और फॉर्थ को शुन को आप जूर आप जुरूर करेंगी इसके बाद थार्ड जो चैप्टर है थार्ड चैप्टर से क्या इंपोर्टेंट है स्टुडेंट्स आप फर्स्ट एक्सरसाइज को जरूर करें सभी बच्चे GREG के और हमारे पास 3.4 एक्सराइज को आप जरूर करें और 3.5 एक्सराइज में जो यह कोस्टेंस हैं यह देखिए एक्सप्रेस दी फॉलोविंग मैटरिश सम आफिस क्यों समेटिक तो सी बीचे वाले बच्चे भी और रच बीचे वाले बच्चे भी इसको इस को जरूर करेंगे और सी बीचों के लिए एक चीज और कि जो एक्सराइज हमारे पास यह है हमारे पास 3.3 3.3 के ये वाले जरूर करे 19 ट्वंटी और यह ठाल अज़् श्ट्रेटमेंट वाले कॉर्शन्स है क्योंकि इस बार 4.2 से कुश्चन हमारे पास नहीं आ रहे हैं क्यों तो हो सकते आपके पास 65 और 6 मार्स में आपके पास यह कुश्चन सा सकते हैं तो वैसे 4.1 को आप लोग जुरूर करेंगे क्योंकि 4.1 बहुत ही छोटी सी एक्सरसाइज है और 4.2 आपने बिल्कुल भी नहीं करनी है और 4.3 को जुरूर करेंगे क्यानी 4.1 और 4.3 4.1 है यह देखिए एक्सपैंड करना सिखाते हैं हम डिटर्मिनेंट को और इसमें हम लोग इस तरहें के कोश्चन जरूर करें राइट दी माइनर एंड को फेक्टर ऑफ दी ऑफ फर्स्ट कॉलम और मैटरी है वैल्यट दीटर्मिनेंट और यूजिंग करना है तो एक्सराइज हमारे पास 4.1 को आप जरूर करेंगे और 4.3 भी बहुत चोटी सी एक्सराइज है 5 मिनिट्स की एक्सराइज है सिर्फ एक फार्मूला करना है 4.2 हमारे पास कट चुकी है तो 4.3 को आपने जरूर करना है इसके बाद फिफ्ट चैप्टर से क्या इंपोर्टेंट है फिफ्ट चैप्टर में क्या चीज इंपोर्टेंट है आप सभी बच्चों के लिए वैसे मैंने 1-1 मार्क्स के जो कोस्टन की वीडियो बनाई है वो स इसके यहां पर दे रखा है कि देखिए आप यहां पर देखिए यहां पर देख्था है एडजोंट एक का डिटर्मिनाट एक पावर एन-1 तो इन फॉर्मॉलाज को जरूर देखना है फाइव पॉइंट के वैज फिफ्ट चैप्टर की स्टार्टिंग में है यह इसको जरूर करें आप लोग जो निकालना आपको आना चाहिए बाकी 5.1, 5.2 में से कुछ भी ज्यादा इंपोर्टन नहीं है लेकिन 5.3 हमारे पास कट चुकी है 5.3 हमारे पास जो एक्सराइज है है एलिमेंटरी ट्रांसफोर्मेशन की वो कड़ चुकी है स्टूडेंट यह देखिए 5.3 में आपको दिखा देता हूं 5.3 वाली एक्सराइज हमारे पास नहीं है यह एक्सराइज कर चुकी है अब 5.4 एक्सराइज है यह इंपोरियर इंपोर्टन एक्सराइज है इसमें से एक long answer type questions यानि five or six marks का questions question जरूर आता है एक question जरूर आता है और वो इस तरह का question हो सकता है हर्याना बोर्ड में simple आ जाता है हर्याना बोर्ड में direct आ जाता है हमारे पास matrix method से solve करने का यानि third question को आप जरूर करें fourth question को को जरूर करें और फिफ्ट को थार्ड फॉर्थ फिफ्ट यह जरूर करेंगे आप लोग और प्लस इसके बाद आप लोग एर्थ नाइन्थ टैंथ और इलेवन्थ यह कोश्चन जरूर करेंगे इसके बाद यह आप ना करें शिक्ष्ट कोश्चन बिलकुल ना करें लेकिन ए 8th 9th 10th और 11th question के इलावा आप हरियाना बोर्ड के जो एवरेज स्टूडेंट वो तो सिर्फ इन कोस्टन को करें जो इंटेलिजेंस टूडेंट है वो यह स्टेटमेंट वाले question भी जरूर करें शोरली यहां से एक six और five marks का question जरूर बनेगा यानि हमारे पास जो अगर six marks का question आता है जिए मालो हरियाना बोर्ड में six marks तो six marks का बनेगा और यहां पर cbsc में five marks का आता है तो five marks का इस exercise से question पक्का आएगा शोरली आएगा आपके पास अब इसके बाद हम चलते हैं six chapter पे six chapter हमारे पास continuity and differentiability continuity and differentiability तो continuity and differentiability से कौन-कौन से questions आपके पास important है वो मैं आपको बता देता हूं six point one me up upload यह third question fourth question इसके इलावा यह जो question is six question fifth question six question or a key 11th question 11th question के इलावा यह cbsc वाले भी हरियाना हरियाना बोर्ड वाले भी 16th और 17th question कर लें और जो हरियाना बोर्ड के जो most intelligent student वो 19th question भी कर लें जरूर लेकिन 16 17 और जो मैंने पहले बताए हैं वो सभी questions आपने जरूर करने हैं अब six point two से देखते हैं students जो important है important क्या है students हमारे पास important question है हमारे पास अभी आपको first second यह करने की कोई जरूरत नहीं है थार्ड question करने की जरूरत नहीं है लेकिन मैं दुबारा फिर बता रहा हूं जो intelligent student को सभी question करने है जो hundred marks के लिए जा रहा है उसको सभी questions करने होंगे लेकिन जो बच्चे जिन बच्चों की बिल्कुल तयारी नहीं है जो चाहते हैं कि हम सिर्फ important important questions करें तो उन बच्चों के लिए मैं यह questions बता रहा हूं तो six question आपने जरूर करना है शिक्त और सेवंथ सिर्फ यह दो जरूर करने हैं इस exercise से और six point three से आपने second third और intelligent students होंगे जो उनको फिफ्ट और शिक्ष्ट भी करना है तो यह questions आप जुरूर करें अब सेवंथ चैप्टर पर आ जाते हैं स्टूडेंस सेवंथ चैप्टर में आप लोग कि 7.1 के जो हरियाना बोड के स्टूडेंट है सिरो फ़स्ट कोशन कर लें और शैकिन का फ़स्ट और सैकिन पार्ट कर लें इसके इलावा थार्ड कोशन कर लें फॉर्थ कर लें अब सेवंथ पैंट टू से आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है फिफ्ट कोशन हैं आप उन्हें जरूर करना है फिफ्ट को जरूर करें अब देख सकते इस्टूडेंट इसके बाद हमारे पास 7.3 एक्सराइज आ जाती है तो 7.3 एक्सराइज से हर्याना बॉर्ड के स्टूडेंट सिर्फ फर्स्ट कोस्टन कर लें और सीवी एसी के जो स्टूडेंट हैं वे सेकिंड भी करेंगे फ्रस्ट भी करेंगे और सेकिंड भी करेंगे इसके लावा जो एंट है है वो फूर्ट मों को बिल्कुल ना छोड़ें फिफ्ट और फॉर्थ को दो जुरूर ना छोड़ें तो यहां पर जो इंपोर्टन इसका इम बाड़ हमारे पास प्रक्रान्व में आजाता है एट्स गोशन इस वर्वरीमपोर्टन कोशन है सीबी अ कि क्वांट रूं उप्सों भी इंपोटेंट हैं इन वान ब्रफवाएज को आव जरूर खर न हो का अब इसके बाद हम आ एक अब यदि से हैं। 7.4 पर तो 7.4 से आप लोग क्या करेंगे आप लोग 7th question के सभी पार्ट करेंगे चिर्फ 7th question के सभी पार्ट जरूर करेंगे cbsc वाले भी और हरियाना बॉरड वाले students भी 7.5 से देखते हैं students 7.5 का जो एड पॉशन है है वेरी इंपोर्टन्ट कोश्वें तो जरूर करें हरियाना बॉर्ड वाले दो चुर आजाता है यहां से इन कोश्वें को जरूर करें और सी बी यसी वाले शिख्त और सेवंथ जो स्टूडेंट है वह फॉर्थ फिफ्ट शिख्त और एट को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना सब करना है इन्टैलिजन स्टूनेंट ने लेकिन वीग स्टूडेंट हैं वह कम से कम से एड़ तो करेंगे ही और इसके साथ सीथ और समय को जरूर करें सेट और सीथ का फ़र्सट पार्ट जरूर करें और इन में से इन को बिल्कुल ना चोड़े नाइथ और टैंथ को बिल्कुल ना चोड़े आप पहले दो कोशन हरियाना बॉर्ड वाले भी करके जरूर जाएं फर्स्ट कोशन जरूर कर लें अगर सैकिन ना करें तो फर्स्ट जरूर कर लें इसके इलावा ज्यादा कुछ करन सब्सक्राइब तो यहां से आजाता है फोर्स पॉस्ट या इन वे नाइन तो तेंथ वेसे तो आप लोग जुरूर करें सी बीसी वाले है अब 7.7 है ज्याधा करने के जरूरत ने सिर्फ फ़र्सट कोस्टन करें हरिएना बौड़ वाले स्टूडेंट सिर्फ फस्ट कोस्टन करें सीविए से वाले भी सब्सक्रेंट करने से काम चल जाएगा आपका और 7.8 इतनी इंपन्ट न ही कह सकते हम लोग तो 7.8 को आप लोग छोड़ सकते हैं 7.9 is very very important exercise 7.9 exercise important है students तो 7.9 के ये जो 3rd के पार्ट हैं वो सभी के सभी 1st, 2nd और 3rd ये जरूर करें आप सभी बच्चे 2nd और 3rd के सभी पार्ट जरूर करें और CBSC वाले बच्चे 8th question बिलकूल न छोड़ें और ये जो 4th का 4th पार्ट है 5 marks का question कई बार यहां से बन जाता है तो इस exercise को सभी बच्चे CBSC वाले और HBSC वाले HBSC वाले तो सिर्फ यहां से भी कर लेंगे 2nd और 3rd question कर लेंगे यहां से उनका काम चल जाएगा लेकिन CBSC वाले ये exercise पूरी complete exercise करें तो role theorem और lagrange mean value theorem इस बार हमारे पास syllabus में नहीं है 8th chapter से देखते हैं students 8th chapter में application of derivative में हमारे पास जो first exercise है 8.1 यह remove हो चुकी है students 2nd exercise CBSC के point of view से very important exercise है CBSC में इसमें से 5 marks का question साने की संभावना रहती है slope of tangent और slope of normal तो CBSC वाले बच्चे इस exercise को जरूर करें 8.2 क्योंकि यहां से 5 marks का question आने की संभावना रहती है तो यह सभी questions अगर आप कर लेंगे तो आपका 5 marks का question है तो इसलिए हम यहां पर रिस्क नहीं ले सकते तो आपको यह पूरी exercise करनी होगी 8.3 exercise है हमारे पास 8.3 exercise 6 question 7th question को जरूर करके जाएं यहां से आपके पास एक जो long answer type question है वह आता है आपका यह यहां से आप जरूर करें 6th और 7th question से आपका एक जो highest marks का question है वह 6 marks का question आपका यहां से बन जाता है students तो हर्याना बोर्ड वाले इसको ना चोड़े और cbsc में भी यहीं से उठा लें और क्योंकि इस बार पेपर भी जी आने की समभवना है तो आप cbsc वाले भी इसको जरूर करें तो 6th 7th और 8th question 8th question को cbsc वाले जरूर करें बाकी हर्याना बोर्ड वाले 6th और 7th को जरूर करें यह important question है हर्याना बोर्ड वालों के लिए इसके बाद students जो हमारे पास exercise आ जाती है 8.4 8.4 में जो हर्याना बोर्ड वाले student हैं वो सिर्फ first question को करें first question को और cbsc वाले students भी first or second question को करें ज्यादा नहीं करने की जरूर्ट तो 8.5 में आप first question को करें cbsc वाले भी हर्याना बोर्ड वाले students भी बस इतना कर लेंगे तो आप इनफ है अब आज आती है बात 8.6 पे 8.6 के जो हर्याना बोर्ड के students हैं वो आप लोग इसमें first four question को जरूर करें सिर्फ first four question करने आपने ज्यादा करने की जरूरत नहीं हैं लेकिन जो cbsc वाले students हैं वो question number 16 to 16 to हम लोग करेंगे 16 to 27 28 question तक जरूर करें important question है students यह आने की संभावना रहती है 23 24 25 26 यह question आने की संभावना रहती है तो आप जरूर करें मैं आपको बता देता हूं हर्याना बोर्ड वालों को करने की जरूरत नहीं है हर्याना बोर्ड वाले तो सिर्फ फॉर कोस्टन करें और हर्याना बोर्ड वाले students इसमें से फर्स्ट कोस्टन करें approximation वाली exercise में से और थर्ड कोस्टन करें ज्यादा करने की कोई जरूरत नहीं है तो यह था students हमारे पास फर्स्ट मैथ और फर्स्ट मैथ में मैं हर्याना बोर्ड वाले जो सीवेस्ट के लिए एट पॉइंट जो शिक्स पॉइंट फाइव एक्सराइज है उसमें से बता दे तो हम सेकिंड जो मैथ हैं इंटीग्रेशन इंडेफिनेट इंटीग्रल पर आ गए हैं इंडेफिनेट इंटीग्रल में आप लोगों को फास्ट एक्सराइज इंपोर्टेंट एक्सराइज है फास्ट एक्सराइज सभी बच्चे जरूर करें 9.1 और 9.2 दोनों ही एक्सराइज पूरे integration का base हैं अगर आपको यह दोनों ही exercise आ जाते हैं 9.1 और 9.2 तो आप शोरली integration आपको आ जाता है और cbsc वाले students यह देखिए 16 question का जो फॉर्थ पार्ट है इसको जरूर करें फॉर्थ पार्ट थर्ड पार्ट और यह 16 question को means जरूर करेंगे cbsc वाले students और यहां पे हरियाना बॉर्ड वाले students first question कर लें इसका और cbsc वाले students इस पूरी exercise को जरूर करेंगे इसके बाद students यह formula को आप जरूर कर लेना इन formula के base पे आपके पूरी integration की त्यारी हो जाती है तो आप इन formula को जरूर करेंगे cbsc वाले students यह इन question को 5th और 6th question को जरूर करें यह exercise हमारे पास 9.4 यह देखिए 9.4 के हमारे पास इन questions को जरूर कर लें आप important questions है 9.5 से भी आप बच्चे जो 4th question है इसको जरूर करें सभी बच्चे मीन cbsc वाले तो जरूर करें और हरियाना बोर्ड वाले सिरुफ 9.5 के 1st और 2nd question को जरूर कर लें 1st और 2nd question को और 9.6 मैंने गलती से बता दी आपको कि एक्सराइज कटी नहीं है मैंने जो इसकी 9.9 कटी थी वह यह denominator में है इसके रूट में और numerator वाली कटी है तो आप वैसे इन exercise में से जो हरिया cbsc में जो आने की संभावना रहती है यह linear upon quadratic वाले questions आने की संभावना रहती है तो इन questions को आप जरूर करें 9.6 के यह questions आप जरूर करें सभी बच्चे करें आप सीवी असी वाले यह देखिए यह यह यानि आपके लिए 9.6 important है यह यह बाले question important और यह हर बार आने की संभावना रहती है 9.7 9.7 में हरियाना बोड के जो students हैं वह सिर्फ पहले दो question करें जबकि cbsc वाले students 7th question को जरूर करेंगे 9.8 हमारे पास exercise है तो इसको cbsc वाले जरूर करके जाए 9.8 exercise देख सकते हो एकी पावर एक्स के साथ function plus function का डैर्वीटी आ जाता है तो इसको जरूर करके जाए 9.9 हमारे पास exercise कट चुकी है 9.10 हम यह नहीं कह सकते है तो आप इसको छोड़ सकते हो लेकिन जिन बच्चों ने 100 marks लेने हैं तो वे जरूर करके जाएं पाइसके बाद आप पार्सल फ्रेक्शन पे आ जाएं पार्सल फ्रेक्शन के जो यह वाली exercise है इस exercise के हर्याना बोर्ड के स्टुटन पहले दो कोशन जुरूर करके जाएं और स्टुटन इस सारी exercise को जुरूर करेंगे इस पेसली यह लास्ट वाले जो कोशन से उनको जुरूर करेंगे और 9.13 एक्सराइज इंपोर्टन नहीं है तो फिलहाल वो छोड़ सकते हैं अब बात आती है 10th chapter application of integration इसमें से आप देख सकते हो 10.1 हमारी कट चुक है integration as a limit of sum यह एक्सराइज हमारी कर लें बहुत है बाकी कोई ज्यादा करने की जरूरत नहीं है लेकिन cbsc वाले जो स्टूडेंस है cbsc वाले स्टूडेंस भी पहले जो इंपोर्टेंट जो सिर्फ passing marks चाहते हैं अच्छे मार्ग साथ से सतर नमबर चाहते हैं तो वह पहला कोईशन कर लें बाकी करने की जरूरत नहीं लेकिन जो 10.3 है 10.3 से हर बार कोशन आता है तो आप लोग इन कोशिंट को हरियाना बोर्ड वाले तो सिरुफ पहले कोशन को कर लें फर्स्ट को करें और फॉर्थ को करें और इसके इलावा यह वाले कोशन जरूर कर लें तो देख सकते हैं आप एड़ और नाइफ पोशन है इन दोनो को जरूर कर लें तो सीबी सी में यानि वैसे हर बार तो आद आ जाता है यहींल हैसे आजाता है पॉस्ट आर प्रिसे तो फॉस्ट जरूराइं बागी छोड़ भी सकते सब्सक्राइब करते हैं अब स्टुनेंट्स अब आज आती है 10.4 एक्सराइज को आप जरूर करें सभी बच्चे 10.5 को करने की इस बार कोई जरूरत नहीं है तो 10.5 एक्सराइज एरिया बिट्बिन टू कर हमारे पास कट चुका है तो 10.4 एक्सराइज को जरूर करें आप बच्चे 10.4 एक्सराइज को यह देखिये इसके यह बहुत बढ़ हैًगा बच्चे तो तो 10.4 exercise में से एक 5 marks का CBSE में और 6 marks का HBSC में आने की संभावना रहेगी शोर रहेगी मैं यह कहता हूं कि शोर ली आएगा सीवेसी वाले स्टुडेंट्स ट्वन्टी फोर को जरूर करें तो यहां से कर सकते हो आप इसके बाद आपको कोई भी अक्सर साहीं इंपोर्टन नहीं है इसके बाद आप डिरेक्ट कौन सी एक्सरसाइज पर आएं 11.6 एक्सरसाइज पर आएं 11.6 अरियाना बॉड़ वालों ने बिल्कुल भी नहीं करनी है यह कर चुकी है लेकि 11.5 को जरूर करेंगे आप सभी हरियाना बॉड के जो स्टूडेंट्स हैं वह हरियाना बॉड के स एकिस्टा आप सेक्सराइज तो यह चुनुड करें अप इनमें से कम से कम फास्ट ट्र मस्ट क्या तो आप सारीए एक्सराइज करें इंस याना बोर्ड में मुश्किल कोश्चन आने की संभावना बहुत कम रहेगी और इस बार तो स्पेशली नहीं आएंगे क्योंकि क्रोना काल चला हुआ है तो इसलिए 11.5 को जरूर करें सीवी एसी वाले भी और सीवी एसी वाले स्टूडेंट्स 11.6 को भी करेंगे लेकिन इसमें से कौन कौन से कुश्चन नहीं करने हैं जो इस फॉर्म के हैं हमारे पास मैं बता देता हूं कौन सी फॉर्म के डी एक्स अपॉन डी प्लस पी एक्स इस इकल टू क्यों यानि यह व लूंद कउश्चन से मैं बता देता हूं आपको आपके पास है यहां पे है एक तो यह देखिए एक लिदी करने कहन को जरूरत नहीं नहीं है इल्खेहरों उसलul्सक्राइब करने की जरूरत नहीं और उसमें पास बाकी ज़रूर कर लिया आप एक्सरसाइज को क्योंकि यह motif का सिफ्थ पार्ट करने की ज़रूरत नहीं कि लिदू इस सब्सक्ति करने की ज़रूरत नहीं है नाइ सेảiान को तो अगर जो बच्चर नोर्मल वो कम से कम पहला और दूसरा तीसरा question को जरूर करके जाएं अब इसके बाद आ जाती है हमारे पास vector vector में आप ज्यादा कुछ नहीं करेंगे तो 7.12.7 तो आपकी कड़ चुकी है 12.5 और 12.6 जरूर करें 12.5 वे 12.6 जरूर करें तो ये दोनों ही exercise important है 12.5 और 12.6 हरियाना बॉर्ड के students ये पहले 16 17 कोशन जो पहले बीस बीस कोशन कर लें 21 भी important है तो 21 भी कर लें बाकी छोड़ सकते हैं 21 तक जरूर करें आप सभी बच्चे हरियाना बॉर्ड के और मुस्किल लगते हैं उनको छोड़ सकते हो लेकिन एजी को बिल्कुल ना छोड़ाना students क्योंकि इस बार एजी पेपर आने की संभावना ज्यादा है 13 चैप्टर से अब बात आती है 13 चैप्टर 12.7 हमारी कर चुकिए 13 चैप्टर से 13.1 आप जरूर कर लें सभी बच्चे 13.2 भी आप करें equation of line तो अगर ज्यादा नहीं कर सकते तो पहले 8 question जरूर करें और 12 यह 13.3 हमारी कर चुके remove हो चुकि exercise syllabus से remove हो चुकिए 13.4 हरियाना बोर्ड वाले students के लिए इस exercise में से एक पक्का six marks को चुशन आएगा तो इस बार हो सकता है cbsc में भी यहां से उठा ले cbsc तो 13.4 में exercise में कुछ भी नहीं है सिर्फ एक formula याद करना है shorter distance का उस formula direct हमारे पास value put होंगी तो आप इस exercise की वीडियो जरूर देख लें आप बहुत ही आसान exercise यहां से direct six marks का question पक्का आएगा हर्याना बॉर्ड में हर बार आता है तो 13.5 में भी एक ही formula है अगर आपको 13.4 आते तो 13.5 cbsc वाले students जरूर कर सकते हैं 13.6 से cbsc वाले students यह जो equation of plane throw three points होता है 13th question जरूर important है important question है हर्याना बॉर्ड वाले students भी इस question को जरूर कर लें क्योंकि इंपोर्टेंट question है हो सकता है यहां से भी बन जाए यह तो सिरफ एक formula याद करना है और direct आपका यह यहां से six marks का question उठ जाएगा हर्याना बॉर्ड में five six का और cbsc में हमारे पास five का यह question उठ सकता है तो आप इस question को जरूर कर लें और 13.6 में मेरे इसाफ से हर्याना बॉर्ड वाले को करने की जादा जरूरत नहीं है 13.7 हमारे पास delete हो चुकी है 13.8 में हमारे पास जो यह formula है वह delete हो चुका है तो हमारे पास है प्रूव दाड़ इमेज ओफ इस पॉइंट ऑन इस प्लें लाइज ओन दी प्लें दिश तो हम यह इमेज वाले questions जरूर कर लें cbsc के सभी intelligent students भी इमेज वाले question हमारे आने की संभावना रहती है और इसके जो import and most most important question है वह कौन से है है 29th question most important question है intelligent students के लिए cbsc के लिए हर्याना बोड़ वाले छोड़ सकते हैं इसको cbsc वाले 29th question तो जरूर करेंगे और हर्याना बोड़ के स्टूड़न 13.9 में यह सिर्फ पहले हमारे पास four question गुद जरूर करके जाएंगे first four question हर्याना बोड़ वाले students और cbsc वाले भी इन first four को जरूर करेंगे और 13.10 में हम लोग first seven eight question को जरूर करके जाएंगे सब ही बहुत simple simple questions है direct formula put करने करते ही हमारे पास यह questions हो जाते हैं 13.10 के first seven one or eight question जरूर करके जाएं अब फोर्टीन चैप्टर से कुछ भी नहीं करने की जरूरत आपको इस भार आपको फोर्टीन पॉइंट तू जरूर कर ले फोर्टीन पॉइंट तू में भी आप लोग दो या तीन करने की जरूरत नहीं है नाइंथ को करने की जरूरत नहीं है नाइंथ को करने की जरूरत नहीं है सेवंथ को आप कर सकते हो यानि यह फिफ्ट करने की जरूरत नहीं है ज्यादा इनिक्वेलिटी वाले करने की जरूरत नहीं लेकिन जिनमें तीन या चार का इनिक्वेल्ट यहां पर चार पांच निध्य करने की जरूरत नहीं है जहां पर दो या तीन निक्वेल्टी है वो जरूर करें आप पॉस्टन बाकी 14 चैप्टर से और कुछ करने की जरूरत अगर 8 से 8 9 कोश्टन कर सकते हैं पहले 8 9 तो जरूर कर लें हरियाना वोड़ वालों को सिर्फ ऐस सिर्फ पांचवान चटाः इस कोश्ष नग्याना वाले स्टूडेंट जरूरर करें और च्पलर करने की ज़्यादा जरूरर करें लेकिन इसमें से कई बार कोश्टन आ जाता है पिछे दो तीन बार आ आया है तो इंपोर्टेंट कोश्टन है 1921 फिटीन पाइव के आप सभी कोश्टन से जरूर करें हरियाना फिटीन पाइव के पहले तीन चार कोश्टन कर लें पाइव के पहले तीन और चार कोश्टन करने लेकिन जो 15 हमारे पास 6 इसको सभी बच्चे पूरी एक्सरसाइज को कर लेंगे cbsc में भी एक five marks का questions आने की संभावना है इस exercise से तो इस exercise को बिल्कुल भी ना छोड़े हरियाना बोर्ड वाले भी और cbsc वाले भी और 15.7 है इसको आप देख सकते हो simple exercise है तो आप जरूर कर लें इसको भी यह आसान exercise है अगर नहीं होती तो कोई ज्यादा घबराने की भी जर तो स्टूडेंट्स तो स्टूडेंट्स यह था हमारे पास जो important important हमने questions करने हैं तो कम से कम इन questions को हमने नहीं छोड़ना अगर आप 100 marks करना चाहते तो आपको सभी questions करने हैं अगर आपकी बिल्कुल भी त्यारी नहीं है लेकिन आप अच्छे marks के साथ पास होना चाहते हो त तो कम से कम आपको इन questions को तो जरूर करना पड़ेगा तो उमीद करता हूं आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आई है अगर आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को like करें comment करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नही झाल